उन लोगों को सावर कर पढ़ाने दो आप दिली के सारे स्कूलों में अंबेड कर साब को पढ़ाईए चुनाव हार जाएं तो कहते हैं दलीतों के वोट चाहिए चुनाव हार जाएं तो कहते हैं रिजर्वेशन होना चाहिए जिनाव जीतने के चांस हो तो कहते है रिजरेशन खतम कर दो मौधी जी देश नहीं है RSS संसद नहीं है और मनुस्मृति सम्विधान नहीं है विजद अश्मी के दिन हम सब लोग जानते हैं बाबा साब अमबेट करने बुद्ध धरम को अपनाया था विजद अश्मी के दिन नागपूर के अंदर दो घटनाएं घटी हैं हर साल RSS के हेड़कॉर्टर के अंदर शस्त्र पूजा होती है और नागपूर के अंदर भारी तादाद में पूरे देश से दलित समाद से लोग के कठ्थे होते हैं और बाबा साब अंबेडकर को याद करते हैं जिस दिन उनोंने अपना धरम परिवर्तन किया था और दो साल से मात्र चंद लोग जो RSS के हेड़कॉर्टर में शस्त्र पूजा करने के लिए कठ्थे होते हैं उसका दूरदर्शन लाइव टेलीकास्ट करता है लेकिन लाखों दलित जो बाहर मैदान के अंदर नागपूर के अंदर इकठ्थे होते हैं अपने बाबा साब अंबेडकर को याद करने के लिए उनका दूरदर्शन लाइव टेलीकास्ट नहीं करता है अभी आप सबने NCRT सुना होगा, National Council for Educational Research and Training, NCRT उसकी जो राष्ट्रे परिशद है, उस राष्ट्रे परिशद के जो चेर में ने, वो यूनियन HRD मिनिस्टर होती है, स्मृती रानी जी उसकी चेर पैसन है, और उसके जो मेंबर होते हैं, वो देश के जितने राज्ये हैं, ह जी दिल्ली के शिक्षामंत्री हैं, इनको वहाँ जाने का मौका मिला, ये वहाँ गए और लोटने के बाद ये पूरा किस्सा मुझे बता रहे थी कि उस मीटिंग में क्या हुआ, NCRD की मीटिंग में इन्होंने बताया, पांच मिनट, पहले पांच मिनट में जो उनका फॉर्मल एजेंडा था, वो पूरा कर लिया, और उसके बाद चर्चा शुरू हुई, उसमें कई BJP शासित राज्यों के भी शिक्षामंत्री थे, चर्चा शुरू हुई कि सावरकर को स्कूलों के सिलेबस में लाया जाना चाहिए कि नहीं लाया जाना चाहिए, मनीश ने उसका विरोध किया, आदा घंडा, पौना घंडा इसकी चर्चा चली, कि सावरकर को स्कूलों में पढ़ाना चाहिए कि नहीं पढ़ाना चाहिए, जब मनीश ने विरोध किया, उनको ल अपील करना चाहता हूँ उन लोगों को सावर कर पढ़ाने दो आप दिल्ली के सारे स्कूलों में अमबेड कर साप को पढ़ाईए बाबा साप के जीवन बाबा साप के जीवन और बाबा साप के विचार बाबा साप के संदेश इनको विस्तार से आप दिल्ली के सारे स्कूलों में इसका सिलिबस तयार किये और सारे स्कूलों के अंदर इसको पढ़ाने का इंतजाम कीजिए बाबा साब अमबेड कर वो खुद छुआ छूत का शिकार हुए थे उन्होंने खुद ने अपनी जिन्दिकी के अंदर अन्याई बरदाश्ट किया था इसलिए उन्होंने समविधान के अंदर रिजर्वेशन की विवस्था की थी वो जानते थे कि ये समाज वो समाज है जिसने सदियों सदियों से अन्याई बरदाश्ट किया है सदियों से उन्होंने छुआ छुद बरदाश्ट किया है अगर उस समाज को अपने को बराबर लाना है तो अपने को उनको रिजर्वेशन देना पड़ेगा आज मौझूदा सर चुनाव हार जाएं तो कहते हैं दलीतों के वोट चाहिए चुनाव हार जाएं तो कहते हैं रिजर्वेशन होना चाहिए चुनाव जीतने के चांस हो तो कहते हैं रिजर्वेशन खतम कर दो सारा देश देख रहा है इसको मैं एक ही चीज कहना चाहता हूं जी मोदी जी देश नहीं है आरे से संसद नहीं है और मनुस्मृति सम्विधान नहीं है आज ये देश आज ये देश कौन से सम्विधान से चलाने की कोशिश की जा रही है बाबा साब अमबेडकर के सम्विधान से या मनुस्मृति के सम्विधान से हम ये बरदाश्ट नहीं करने वाले ये देश ये बरदाश्ट नहीं करने वाला बहुत सालों के संगर्ष के बाद बहुत सालों की लड़ाई के बाद आजादी मिली थी और आजादी के बाद बाबा साब अमबेड करने हमें ये समविधान दिया है इस समविधान के लिए हम अपनी जान की बाजी लगा देंगे लेकिन इस समविधान के विरत कोई काम नहीं और देंगे आज इनोंने समविधान के पर्खचे उड़ा रखे हैं इनोंने एरुनाचल के प्रदेश के अंदर सरकार तोड़ दी खरीद लिए चुनाव लड़ने की ताकत नहीं बची अब, अब सरकारें तोडेंगे, सरकारें गिराएंगे, अरुनाचल बर्देश की सरकार तोड़ दी, उत्रा पर चेल की सरकार तोड़ दी, अब कहा रहें दिली के 21 हमेले बर्खास्त करेंगे, कर लो बर्खास्त, आजाओ मैदान में चुनाव लड़ते हैं, हिम्मत है तो आजो मैदान में चुनाव लड़ते हैं, हम बाबा साब अंबेड करके सम्विधान के हिसाब से चुनाव लड़ेंगे, तुम ये बैक डोर एंट्री करना बंद करो, ये देश की जंता पर्मनेंटली तुमें डिस्मिस कर देगी